हेलो दोस्तों, आज का दोस्तों जो हमारा टॉपिक है वो है disposal radioactive waste material from nuclear power plant. कहने का मतलब जो भी हमारा nuclear power plant है उससे क्या होता है कि उसमें क्या है Radioactive वेस्ट हमारे मटेरियल निकलते हैं जो क्या है बहुत ही हार्मफुल होते हैं, उनको कैसे सेफ रखा जाए और हम उनको किस तरीके से डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, यानी जो Radioactive एलिमेंट है उनको किस तरीके से हम उनके वेस्टेज को जो हमारे हार्मफुल इफेक्ट दे रहे हैं उन वेस्टेज को किस तरीके से हम रिड्यूस करें ताकि हमारे इन्वायरमेंट में इफेक्ट ना दे, वो दोस्तों हमारे मेथड के बारे में हम डिस्कस करेंगे। जैसा कि आपको पता है जो हमारा nuclear power plant है उसमें मोस्टली दो तीन वेस्टेज ज्यादा आते हैं। कहने का मतलब फर्स्टली हमारा क्या है, जो हमारा फिजन रिएक्शन होता है तो फिजन रिएक्शन से हमारा क्या होता है, वहां हमारा Radioactive एलिमेंट हमारा क्या है जनरेट होता है। और सेकेंड हमारा क्या है कि अगर हमारा जो फ्यूल सेल है अगर वो डैमेज हो रही है, अगर हमारा सेल डैमेज हो जा रहा है तो भी हमारा क्या है इफेक्ट हमारा ज्यादा होगा, ठीक है। और क्या है कि जो भी हमारा इसमें से वाटर निकलता है, वाटर वेस्ट निकलता है, वो भी अगर हम डायरेक्ट नदी पे छोड़ते हैं तो क्या है हमारा इन्वायरमेंट क्या है काफी हार्मफुल इफेक्ट देता है। तो उस सारी प्रॉब्लम को बचाने के लिए हम क्या करते हैं, उनके जो वेस्ट निकलते हैं, जो हमारा वेस्ट मटेरियल निकलता है, उनको क्या करते हैं हम डिस्ट्रॉय करते हैं, ठीक है। और हमारा जो वेस्टेज होता है वो मेनली किस तर, किस टाइप का होगा, सॉलिड वेस्ट हो सकता है हमारा, लिक्विड वेस्ट हो सकता है, और हमारा क्या होगा गैसियस वेस्ट हो सकता है। ये तीन टाइप के हमारे वेस्ट होते हैं जो nuclear power plant से दोस्तों निकलते हैं। अब हम बात करते हैं कि जो हमारा सॉलिड है, लिक्विड है, गैस वेस्टेज हैं, उनको किस तरीके से हम डिस्ट्रॉय कर सकते हैं जो हमारे nuclear power plant से निकलते हैं। अगर इनको हम डायरेक्ट क्या करते हैं इन्वायरमेंट में छोड़ देते हैं तो हमें क्या है बहुत ही हैजार्डस इफेक्ट ये देंगे। तो बात करते हैं फर्स्टली हमारा क्या है स्टोरेज टैंक। अब स्टोरेज टैंक में क्या करते हैं, जो भी हमारा वेस्ट मटेरियल हमारा निकलता है, जो Radioactive हमारे वेस्ट मटेरियल होते हैं, उनको क्या करते हैं हम पहले एक बॉक्स में तरीके से स्टोर करते हैं। जैसे हमने कई सारे बॉक्स बना लिया, स्टोर कर दिया। एक टैंक में स्टोर करने के बाद क्या करते हैं, उसको जमीन के अंदर गड्ढे बना के उसको क्या करते हैं बंद कर देते हैं, या एक दफना देते हैं, अंडरग्राउंड कर देते हैं उस टैंक को, ताकि जो उसका Radioactive एलिमेंट है और जो उसके आइसोटॉप्स हैं, क्या कर रहा है कि इन कोरोजन रेजिस्टेंस टैंक, जो हमारे टैंक होते हैं उनमें कोरोजन रेजिस्टेंस हमारे टैंक होते हैं ताकि उसमें कोई भी जंग ना लगे, और उनको बहुत ही डीपली हम उन बॉक्स को क्या करते हैं बहुत डीप ही क्या करते हैं अंडरग्राउंड में बेड कर देते हैं, यानी एक तरीके से पूरा ढक देते हैं। इससे होता क्या है कि कुछ समय के बाद passage of time these will become stable isotope. तो उनके जो आइसोटोप्स हैं जो इन्वायरमेंट को हार्मफुल इफेक्ट देते हैं वो क्या हो जाते हैं स्टेबल हो जाते हैं, जिससे हमारा इन्वायरमेंट क्या होता है सेफ रहता है। तो हमारा फर्स्ट मेथड क्या है स्टोरेज टैंक।
सेकेंड हमारा क्या होता है, डाइल्यूशन मेथड। तो जो हमारा डाइल्यूशन मेथड है वो हम मेनली हम लिक्विड और गैस के लिए यूज करते हैं। अब इसमें होता क्या है, जब हमारा स्टोरिंग टैंक हम रखते हैं कुछ टाइम के लिए, लिखा हुआ है कि after storing for a short time, कुछ समय के लिए जब हम स्टोरिंग टैंक पर रखते हैं तो होता क्या है कि lower energy waste are the diluted either in a liquid और गैसियस मटेरियल। तो होता क्या है, उसमें डाइल्यूशन का प्रोसेस होता है और जो भी हमारा लिक्विड है या फिर गैसेस है उनको हम क्या करते हैं, पहले फिल्टर कर लेते हैं, फिर उसके बाद आफ्टर डाइल्यूशन उसको हम डाइल्यूट करते हैं। और उसमें होता क्या है कि dispose of the sewer in without causing hazardous. जब उसमें डाइल्यूशन की हमारी जो प्रोसेस है वो हो जाता है तो उससे होता क्या है, जो उसके Radioactive एलिमेंट के जो हार्मफुल इफेक्ट होते हैं वो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। उसके बाद क्या करते हैं, हम उसको डिस्पोज कर सकते हैं of in sewer without causing hazardous, यानी कोई भी उसमें हैजार्डस की प्रक्रिया ना हो तो उसको हम क्या कर सकते हैं, अ, उसको हम मतलब सीवर पे छोड़ सकते हैं। तो ये होता है डाइल्यूशन का प्रक्रिया, जिसमें होता क्या है, डाइल्यूशन की एक क्रिया हमारी होती है, ठीक है। थर्ड हमारा होता है एटमॉस्फेरिक डाइल्यूशन। स्मॉट, स्मॉट, जो हमारा एटमॉस्फेरिक डाइल्यूशन होता है वो मोस्टली हम क्या करते हैं, गैस के लिए यूज करते हैं। फॉर गैसेस Radioactive वेस्ट, जो हमारी गैसेस होती हैं जो उसमें Radioactive, अ, एलिमेंट निकलते हैं, जो Radioactive एलिमेंट हमारा जैसे कि यूरेनियम हो गया, इसमें क्या फिजन का प्रोसेस होता है तो Radioactive एलिमेंट निकलते हैं, जो हमारे क्या है रेज भी निकलती हैं, अल्फा बीटा गामा, जो हमारे इन्वायरमेंट को काफी क्या करती हैं, इफेक्ट डालती हैं। तो होता क्या है कि but solid particle from the gases waste must be filtered. तो होता क्या है, पहले हम क्या करते हैं, इनके जो सॉलिड के पार्टिकल होते हैं इनको इंटरनली क्या करते हैं, फिल्टर कर लेते हैं। जो हमारे सॉलिड के पार्टिकल है, लिखा है कि but solid particle from the gases waste must be filtered out through the since they are the must be dangerous with higher life, higher life lives. तो उनको अलग कर लेते हैं, उसको इनके बाद हमारे डाइल्यूशन की प्रक्रिया होती है, तब उसके बाद हम क्या कर सकते हैं, उस गैस को इन्वायरमेंट में छोड़ सकते हैं। तो ये होता है एटमॉस्फेरिक डाइल्यूशन में। जो हमारा फोर्थ प्रोसेस है वो होता है एब्जॉर्प्शन बाय सॉइल। अब एब्जॉर्प्शन बाय सॉइल में क्या होता है, ये थोड़ा हमारा दोस्तों जो प्रोसेस वो एक्सपेंसिव पड़ता है, बट होता क्या है कि इसमें हम क्या करते हैं कि fission product are the dispose of by this method, यानी जो भी हमारे फिजन के जो प्रोडक्ट होते हैं उनको हम क्या करते हैं, डिस्पोज कर देते हैं किसमें, मिट्टी के अंदर। मिट्टी के क्या है बना लेते हैं गड्ढे टाइप में, उसमें हम क्या करते हैं, जो भी हमारे मटेरियल होते हैं उनको हम क्या करते हैं, डिस्पोज कर देते हैं। Of this material radioactive particle are the absorb by the soil. तो जो भी हमारे Radioactive पार्टिकल होते हैं उसको उनको क्या करता है, सॉइल क्या करता है, एब्जॉर्ब कर लेता है उनके पार्टिकल को, और वो क्या करता है, जो इन्वायरमेंट में इफेक्ट डालना होता है वो उसको क्या करता है, दूर कर देता है। तो ये होता है एब्जॉर्प्शन बाय सॉइल। लास्ट हमारा होता है बेरिंग इन सी। इसमें क्या होता है, समुद्र में, ये भी हमारा दोस्तों एक्सपेंसिव होता है कि जो हमारे solid nuclear waste can be the store in concrete block, यानी जो हमारे सॉलिड वेस्ट मटेरियल होते हैं उनको हम स्टोर करते हैं कहाँ, इन कंक्रीट ब्लॉक में। उनको पूरी तरह कंक्रीट ब्लॉक में हम क्या करते हैं, रखते हैं इस तरीके से, इस तरीके से पूरा रखते हैं। इनको फिर क्या करते हैं, कंक्रीट से ढक देते हैं। और इनको क्या करते हैं हम, जो हमारे समुद्र होते हैं उनमें क्या करते हैं, दफना देते हैं एक तरीके से। Are buried in the sea, उनको पूरे समुद्र के अंदर डाल देते हैं। ये एक्सपेंसिव पड़ता है, बट इसमें क्या है, कोई भी हमारा जो इफेक्ट है वो पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो जाता है। तो ये दोस्तों कुछ साठ इंफॉर्मेशन थी जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस तरीके से आप एग्जाम में लिख सकते हैं कि हमारे जो वेस्टेज हैं इन मेथड के द्वारा हम क्या कर सकते हैं, उनको दूर कर सकते हैं जो Radioactive एलिमेंट है जो हार्मफुल इफेक्ट हमारा एनवायरनमेंट में दे रहे हैं। तो thank you watching this video दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज दोस्तों cicilmantraa चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।